आज है दितिया फ्रेंड्स आपका अर्गाडन से सुरू करते हैं और एक न्यू ब्लॉग का साथ और मेरा पीछे जैसे कि आप लोग देख रहे हैं जो दुर्गापुजा का तोड जोड पुरा आरम हो चुका है काम बगरा चल रहा है चारो तरफ जैसा ही इस साइड में भी आप देख रहे हैं मिस्तरी लोग काम कर रहे हैं और उस साइड में अभी पेंटिंग का काम चल रहा है और पीछे में जैसा मेरा है पेंडाल तो बने ये फीडियो में और चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब जब कर तो जैसे कि हम लोग बता रहे हैं तो जो गोडा जो रत का सवारी है इस साल बनने जा रहा है और देख रहे हैं गोडा सब यहां पर इस्टबलिस हो गिया है और अभी आगे ले जाके दिखाते हैं ज जो आपका गाडन में कैसा इस साल बनने जाएगा कैसा बनेगा फ्रेंड्स पंडाल और अंदर में मूर्ती आया है या नहीं वो भी हम आपको दिखाएंगे फ्रेंड्स तो बने ये वीडियो में तो यहां पर जैसे कि सुखने के लिए दिया गिया है सारा थार्मो कॉल और यह है रत का चक्का सारा कुछ आप देख रहे हैं अभी एक्स्क्लूसिव वीडियो इसान ट्राबस में जितना जल्दी हो सके ब्लॉग को आज ही हम रिलीस करेंगे और यहां पर पेंटिंग का काम चल रहा है यह दिखे एक बड़ा सा रत का चक्का जो थार्मो कॉल से बना आ चुके है मंडप का देख सकते हैं अभी तक मूर्ती नहीं आया है पृतिमा नहीं आया लेकिन उपर का जो काम है कंप्रेट हो चुका है जो चारो साइड में पांस बगरा लगा हुआ था उसको हटा दिया गया है अंदर का काम आल्मोस्ट 90% डन हो चुका है खाली मूर्त जो आप स्टेज देख रहे हैं यहां ही पर मा को रखा जाएगा और हुमेन बिंग सारा कुछ रेडी हो चुका है यहां पर दीखिये नीचे में बहुत सारा रखा हुआ है सब क्लियर हो रहा है क्योंकि जैसे कि अभी इंफोर्मेशन का मुताबित चतूर्थी का दीन यहां दोस्तों व्लोग कैसा लगा आपको बताना है मुझे कॉमेंट करके और चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस सल का थीम है मा आ रहे हैं यहां पर गोड़ा में चड़के और रद का बड़ा सा चक्का का निर्मान किया गिया है यही थीम है फ्रेंस आपकार गार्डेन का बहुत खतरनाक है और मुर्ती के लिए वेट कीजिए ब्लोग बहुत जल्दी आने बाला है फ्रेंस तो मि जैन बंदे मातरम फ्राम आपकार गार्डेन आसन सुर्ड़ के थेम कुड़ा कुड़ बाज छेनू पूर हेलो जे पूजर लोगो